नमस्कार, आप देख रहे हैं Activist वेद, मैं हूं वेद प्रकाश। आज हमारे साथ हैं तेजस्वी यादव, परिचय के मोहताज नहीं हैं, इनसे बात करेंगे हम। वो जो DevakiNandan Thakur S C S T act पर विरोध कर रहे हैं। दूसरा मुद्दा है सवर्णों के आरक्षण पर, और तीसरा है JNU छात्र संघ चुनाव। सर, पहला DevakiNandan Thakur जो SC ST Act पर लगातार विरोध कर रहे हैं और वो चैलेंज कर रहे हैं कि अगर दो महीने के अंदर जो सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से लागू किया था या संशोधन किया था वैसे नहीं किया गया तो हम दो महीने में वो करेंगे जो आज तक हिंदुस्तान में नहीं हुआ।
देखिए, पहले ये बात समझने की जरूरत है कौन क्या उठ करके कह रहा है, हमारा ध्यान उस पर नहीं जाता। हमारे सामने जो वंचित लोग हैं, जो back bencher of the society हैं, दलित हैं, जो सदियों सदियों से उनका शोषण किया जाता रहा है, और आज भी अगर देखा जाए तो किसी दलित लड़के को घोड़ी पे भी नहीं बैठने दिया जाता है। जहां अन्याय हो रहा है उसको न्याय दिलाने के लिए हम लोगों की लड़ाई है। जो गैर बराबरी जो इतने सदियों से जो वर्ण व्यवस्था जो पहले से जो कायम था, उसी वर्ण व्यवस्था को ये लोग फिर से स्थापित करना चाहते हैं। कौन क्या कहता है नहीं कहता, हमारा जो अपना जो कर्तव्य है और जिस आइडियोलॉजी के साथ हम राजनीति में आए हैं, और लालू जी ने जो काम गरीब पिछड़ों दलितों के लिए अल्पसंख्यकों के लिए जो करने का काम किया, जो लड़ाई लड़ी, जो आवाज बने, उस विचारधारा को लेकर के हमें अपना कर्तव्य करना है। ये जो कानून है, इस कानून के बदौलत जो हमारे दलित हैं, आदिवासी भाई हैं, उसको ये सुरक्षा देने का काम करता है। और जब उनकी सिक्योरिटी की बात आती है, हमारी लड़ाई है कि उनको हम सिक्योरिटी दें, एक सम्मान।
जी
अगर कोई दूसरे ऊंची जाति का अगर कोई आदमी बैठा है तो दलित जमीन पे नहीं बल्कि उसके साथ बैठे, और जो भेदभाव की जो स्थिति है वो खत्म हो।
जी
और आरक्षण जो है सिर्फ आर्थिक आधार पे ही नहीं है, वो उसका टेक्नोलॉजी नहीं है कि आर्थिक स्थिति को ठीक करे। ये जो वर्ण व्यवस्था के चलते जो भेदभाव जो था, जो गैप था, उसको दूर करने के लिए ये आरक्षण है। और जो प्रोटेस्ट, जो लोग भी आप जिनका भी नाम ले रहे हो, जो लोग हैं वो सिर्फ और सिर्फ बीजेपी के इशारे पे ये काम किया जा रहा है।
देवकी नंदन
कोर्ट का जिक्र हो रहा है, ठीक है, न्यायपालिका है, सबको उसका पालन करना ही पड़ेगा, लेकिन न्यायपालिका में जब आपके पक्ष रखने का बात आया, जब भारत सरकार का, तो अटॉर्नी जनरल तो गया नहीं, आपने बड़े हल्के से लिया उस चीज को और ऐसे ही किसी को भी भेज दिया बिना तैयारी के और अपने तर्क भी नहीं रखा।
तो जब तर्क आपने रखा ही नहीं अच्छे से, मजबूती के साथ पक्ष ही नहीं रखा, इसलिए नहीं रखा क्योंकि ऊपर से प्रेशर था, सरकार का प्रेशर था। सरकार में चलाने वाले कौन लोग हैं? अगर आप कैबिनेट देखें सेंट्रल का, तो उसमें एक ही जाति विशेष के सबसे ज्यादा मंत्री भरे पड़े, अधिकारी पड़े पड़े, तो उनके दबाव में ये आकर के इस तरह का काम हुआ।
जी।
जब ये कानून जब खत्म जिस प्रकार से बीजेपी ने बड़े चालाकी से कराया, तो लोगों ने BharatBandh किया, जिसको लेकर के हम भी सड़क पर उतरने का काम किए थे। हमारी जो मांग थी उस समय भी पार्लियामेंट चल रहा था, खत्म होने वाला था, खत्म भी हो गया था, तब तक ये लड़ाई चल रही थी सड़कों पर, BharatBandh हो या जो भी हो। तो हम लोगों ने उस समय भी कहा था कि विशेष सत्र बुला करके ऑर्डिनेंस लाइए और ऑर्डिनेंस में जो कानून जो पारित होता है उसको शेड्यूल नाइन में रखिए। शेड्यूल नाइन ये है कि उस कानून को साथ कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकता, सिक्योर कर देगा। जिस प्रकार से तमिलनाडु का जो आरक्षण जो है शेड्यूल नाइन में है, तो उसको कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकता। उसी प्रकार से एस सी एस टी कानून को भी शेड्यूल नाइन में रखा जाए। अगर BharatBandh नहीं होता, हम लोग सड़कों पे नहीं आते, तो ये दोबारा कानून नहीं आता। अब दोबारा कानून भी आया तो देखिएगा स्थिति क्या है, उसको फिर से शेड्यूल नाइन में नहीं रखा गया। तो ये साजिश है। शेड्यूल नाइन में क्या दिक्कत है भाई आपको लाने में? और कुछ नेता हैं जो बिहार के ही हैं, जो स्वयं दलित के नेता कहते हैं, केंद्र में मंत्री हैं, उन्हीं दलितों ने इतना मान सम्मान दिया, आज इस मुकाम तक पहुंचाने का काम किया। वो लोगों ने मुंह में दही जमा के रखी हुई है। आखिर भाई किसके लिए आप हैं? आप कुछ कहते हैं, आपका बेटा कुछ कहता है, तो उस पर हम लोगों को नहीं करना। लेकिन हम लोगों का यही है स्टैंड पार्टी का कि आखिरी कतरा खून तक, जितना भी शरीर में खून रहेगा उसको लेकर के हम लोग आखिरी लड़ाई दलितों के साथ संग, साथ मिलकर के संघर्ष करेंगे और उनको उनका अधिकार हम लोग दिलाने का काम करेंगे।
गरीब सवर्णों के आरक्षण की मांग कई पार्टियों के द्वारा की जा रही है, जिसमें कांग्रेस भी, जिसके साथ आप हैं, मांझी जी की पार्टी है, मांझी जी खुद मांग करते हैं गरीबी के आधार पर आरक्षण की मांग, पंद्रह परसेंट, अठावले जी आए वो तो पच्चीस परसेंट मांग करते।
हमने शुरू में ही कहा आपको, अगर आप देखिएगा कि गरीबी दूर करने के लिए और आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए आरक्षण प्रावधान नहीं है। आरक्षण इसलिए है कि जो भेदभाव जो सदियों से चलता रहा है, जो वर्ण व्यवस्था जो कायम था, जो ऊंच नीच की बात थी, छुआछूत की जो बात थी, उसको दूर करने के लिए ये आरक्षण है। ये टेक्नोलॉजी आरक्षण जो है, ये मेथड आप समझिए कि ये आर्थिक स्थिति को दूर करने के लिए नहीं है।
प्रतिनिधि।
आज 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 क्या स्थिति है? आज किसी को रोजगार भी नहीं मिल रहा। क्यों नहीं मिल रहा? उस पर कोई बहस नहीं कर रहा। और आप देखिएगा आरक्षण जो है, सत्ताईस परसेंट ओबीसी का है, जो इंद्रानी बेंच का जो भी वहाँ नाइन बेंच जजेस का जो बेंच था, मंडल कमीशन का जो रिकमेंडेशन आया था, उसके जरिए हम लोगों को ओबीसी को सत्ताईस परसेंट आरक्षण मिला। एस सी एस टी भाइयों का मेरे ख्याल से लगभग बाईस फीसदी या उसके करीब है। और अभी कुछ दिन पहले पार्लियामेंट में एक सवाल पूछा गया था जिसमें कि सामाजिक न्याय मंत्री जो भारत सरकार के हैं, उन्होंने जवाब दिया कि भाई सवाल ये था कि ओबीसी कितना आरक्षण जो है सत्ताईस परसेंट में कितना इम्प्लीमेंट हो पा रहा है, तो उनका जवाब था लगभग से बारह से सत्रह परसेंट। आप समझिए जो हमको जो अधिकार मिला हुआ वही अभी तक फुलफिल नहीं हो पाया है, वही खाली है, बैकलॉग की अलग समस्या है।
जी। जी।
तो ये सारा लड़ाई अभी चल ही रहा है। आप समझिए ये अगर मिला भी लेते हैं सत्रह परसेंट जो अभी इम्प्लीमेंट भी हुआ है, सत्ताईस छोड़िए अभी तो दस परसेंट पूरा हुआ ही नहीं, सत्रह और बाईस कितना हो गया? आप समझिए कि सत्रह और बाईस लगभग आपका जो है उनचालीस फीसदी, चालीस के आसपास।
फोर्टी नाइन।
अब बाकी जो सात फीसदी है वो कौन उसका इस्तेमाल कर रहा, जिसका पंद्रह परसेंट आबादी है, अगर वो साठ फीसदी पे उसका इस्तेमाल कर रहा है और जिसकी पचासी फीसदी आबादी है वो चालीस परसेंट पे है, तो ये तो जस्टिस नहीं है।
सर। सर।
और हम लोगों की तो शुरू से भी मांग थी, ठीक है आप आर्थिक की बात करते हो, आखिर किस बेस पे कौन जाति को कितना आरक्षण देना होगा, इसका कोई विश्लेषण के लिए कोई आधार तो होना चाहिए ना। तो आधार तो यही बनता है कि जो जाति जनगणना हो जो हुई, आर्थिक और शैक्षणिक तौर पे कौन जाति कहाँ खड़ी है, ये अगर आपको नहीं पता चलेगा तो आप कैसे आप <laughs> उस काम को पूरा कीजिएगा।
जी सर।
आप बताइए ना कि कौन सा ऐसा जात है जो नाला साफ करता है, कौन ऐसा जात है जो इक्यावन परसेंट दिहाड़ी मजदूर है, कौन ऐसा कास्ट है जो भूमिहीन है, कौन ऐसा जात का लोग है जो रिक्शा चलाने का काम करता है, कौन ऐसा जात है जो मंदिरों के बाहर भीख मांगने का काम करता है।
सर।
तो ये जब आंकड़े भारत सरकार के पास आ चुकी हैं और इस जनगणना के लिए लालू जी की बड़ी भूमिका रही, तो ये सब लोगों ने, शरद जी ने, सब लोग मिलकर के इनको किया था। लेकिन अब जो है आंकड़े आ गए हैं सामने, तो भारत सरकार जो छुपाई हुई है, पब्लिक डोमेन में लाओ, जो जातिगत जनगणना हुई है उसके आधार पे आप देख लीजिए, उसको आधार बनाइए और उसके हिसाब से विश्लेषण कीजिए। और हम लोग जब तक हैं, जब तक हमारी पार्टी है, जब तक ये शरीर है और जब तक लालू जी की विचार है, तब तक हम ऐसे कट्टरपंथों से, मनुवादियों से, सांप्रदायिक शक्तियों को धूल चटाने का काम करेंगे और इनसे लगातार मुकाबला करेंगे। हम लोगों ने आज तक, हमारी पार्टी ने, हमारे पिता नेता जो हैं लालू जी, आज तक कभी भी, इतिहास उठा के देख लीजिए, कभी भी मनुवादियों के साथ या सांप्रदायिक शक्तियों के साथ समझौता नहीं किया।
महागठबंधन की बात होती है सर, जिसमें लेफ्ट भी है, लेकिन JNU छात्र संघ चुनाव की बात करें तो वहाँ राजद के उम्मीदवार भी अलग से खड़े हुए हैं, Jayant Gigyashu.
तो वहाँ क्यों नहीं गठबंधन है?
देखिए, हम लोगों की ये शुरुआत थी और हालांकि ये पहले से हम लोगों को जो प्रोसेस था इसको कर देना चाहिए था अचानक से चुनाव में, लेकिन जो हमारा जो विचार है, जो प्रेजेंस है, वो कहीं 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 से नहीं था। और आपको पता है इतने आ, हमारे लोग वहाँ जेएनयू में हैं जो हमारे समान विचारधारा के लोग हैं, उन लोगों से लगातार उठना बैठना मुलाकात वगैरह होता था, तो उन लोगों का राय था कि हम लोगों को भी जो लालू जी की विचारधारा है, जो अपना पार्टी का स्टैंड है, और जेएनयू जैसी संस्था में कम से कम इसका एक प्रेजेंस होना चाहिए। हम किसी को देखिए कमजोर करने के लिए वहां नहीं लड़ रहे, हम अपनी बातों को, अपने प्रेजेंस को गिनाने के लिए वहां चुनाव लड़ रहे हैं। और गठबंधन क्या है नहीं है तो पॉलिटिकली चीजें आती हैं नहीं आती हैं, इसके लिए तो अलग से भी बात होगी, लेकिन अपना कम से कम पार्टी वहां खड़ा है। अब मान लीजिए अपने लोग वहां खड़े हैं ताकि हमारी बातों को वो सही से बता तो सकें, हमारे विचार को तो वो रख तो सकें, और सबको अधिकार है चुनाव लड़ने का। और हमारी कोशिश सिर्फ जेएनयू में ही नहीं, बल्कि हमारी कोशिश जो है डीयू में भी होगी, जामिया में भी होगी। और इस सिलसिले को लेकर के हमने एक दिल्ली में भी एक मीटिंग में भी हम वहाँ उपस्थित हुए थे, जिसमें कि तीनों यूनिवर्सिटीज़ के प्रोफेसर्स वगैरह भी थे और स्टूडेंट्स वगैरह भी थे, उनको भी हम लोगों ने एड्रेस किया। हम लोगों का जो मकसद है, आप देखिए जेएनयू जैसे संस्थानों पे किस प्रकार से हमला हो रहा। एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स जितने थे हर जगह वाइस चांसलर्स के नाम पे आरएसएस के एजेंट को बैठा दिया जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले मोतिहारी में जिस तरह से प्रोफेसर की पिटाई की गई, जिस प्रकार से हाँ लगातार ये जो हमला जो है मनुवादी लोग ये प्रहार कर रहे हैं, अब बैठा ही दिया गया इसीलिए आरएसएस के एजेंट को।
संजय यादव,
और हो क्या रहा है आप देखिएगा, जो क्रॉनिक कैपिटलिस्ट है, जो पूंजीपति लोग हैं, उन लोगों को एजुकेशन फील्ड में घुसा करके पूरी तरीके से शिक्षा व्यवस्था को चौपट किया जा रहा है और उनकी जेब को भरने का काम किया जा रहा है। जब क्रॉनिक कैपिटलिस्ट जब सरकार चलाने लगेंगे अपने एजुकेशन माफिया के नाम पे, आप बताइए अब किस प्रकार से भी कर दिया गया सारा जेएनयू में। तो और भी ऐसे जितने यूनिवर्सिटीज हैं सब पे इसी तरीके से प्राइवेटाइज किया जा रहा है। तो ये कहीं ना कहीं से तो नुकसानदायक किसको होगा? जो बिहार से भी गरीब जा करके जेएनयू में भी एडमिशन करा लेता है तभी, और जहां से वो विचार जो निकल करके आती है वही संस्था को ही वो लोग खत्म कर देना चाहते हैं। और जेएनयू के तो कई ऐसे बड़े-बड़े प्रोडक्ट्स रहे हैं, स्टूडेंट्स रहे हैं जिन्होंने अपना देश का नाम रोशन किया है।
हम्म।
तो उसलिए हम लोगों का ये तय था कि भाई हम लोगों को भी, क्योंकि अब पॉलिटिकल पार्टी भी है तो एक विस्तार करना चाहिए, और ख़ास तौर पे नौजवान जो जागरूक नौजवान हैं, उनको तो हमारा क्या स्टैंड है, हम क्या कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, क्या लड़ाई है, क्या विचारधारा है, वो क्यों नहीं रखे हम उनके बीच।
स्टूडेंट राष्ट्रीय
तो एक मौका है और हम लोग कर रहे हैं।
सर एक आखिरी सवाल, चुनाव से पहले, बिहार चुनाव से पहले RJD के तरफ से भी इस तरह की मांग या फिर इस तरह का मुद्दा उठाया गया था कि हम निजी क्षेत्र में आरक्षण लेंगे, ये मुद्दा आपका खो गया सर।
ये, ये खो नहीं गया, आप देखिए ना, आपको जो मिला था वही छीना जा रहा है।
जी।
पहले जो मिला हुआ चीज है वही बचा लें, और क्यों नहीं होना चाहिए, होना ही चाहिए। सोशल कॉम्पोजिशन का तो ख्याल रखना चाहिए। हम तो हर जगह हर क्षेत्रों में मांग करते हैं कि भाई जिसकी जितनी आबादी है, संख्या, उसी हिसाब से सबकी हिस्सेदारी होनी चाहिए। लेकिन अभी जो आपको बताओ सत्ताईस परसेंट ओबीसी को क्या सत्ताईस परसेंट मिल गया?
नहीं
तो हम पहले लड़ाई लड़े ना उस सत्ताईस परसेंट को बढ़ने की।
सवर्णों के लिए दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस जितना जिन, जिनका मन, खास करके दलित नेता मांग कर रहे हैं, अठावले मांझी हो, मायावती हो, Ramvilas Paswan. ओबीसी की आबादी है सर करीब साठ परसेंट, कोई उसके लिए क्यों नहीं कहता कि ओबीसी को साठ परसेंट आरक्षण मिलना चाहिए, जबकि जनरल जो सवर्ण है
जो लोग भी मांग किए हैं, हमारी उनसे मांग होगी कि वो भारत सरकार से मांग करें कि जातीय जनगणना के आधार पर विश्लेषण की जाए। कोई आधार तो होगा, तुम इतना ले लो, तुम इतना ले लो, तुम कुछ किस बेस पे बात कर रहे हैं हम? कोई आधार तो होना चाहिए। आपको अगर आप गरीबी के हिसाब से अगर आप कहते हो तो आप पता करो ना कि नाला साफ करने वाला कौन जात का है, मजदूर कौन जात का है, भीख मांगने वाला कौन जात का है, ठेला रिक्शा चलाने वाला कौन जात का है। जो हमारा जो अधिकार है या हमसे जो नीचे वाले लोग हैं उनको तो हम अपने बराबर लाना चाहते हैं, क्यों नहीं लाए हम भाई? खाली हम ही लोग सोफा पे बैठेंगे, वो लोग नीचे बैठेगा, हम लोग नया नया जूता पहनेंगे, वो लोग खाली पैर चलेगा, सर पे रखेगा। कोरेगांव में क्या था, प्रधानी मटका लगा दें क्या फिर से? हम फिर से ये व्यवस्था चाहते हैं क्या? तो ये तो हम नहीं चाहते। और जब तक सामाजिक न्याय ही जो है इन मनुवादियों का दवा है, तो ये हम लोगों को करने की जरूरत है। हालांकि अपर कास्ट हो, ओबीसी हो, दलित हो, बैक बेंचर हो, सबको अगर लगता है गरीब है तो आप जातीय जनगणना लाइए, जातीय जनगणना का विश्लेषण कीजिए, उसके आधार पे आप कीजिए जो करना। लेकिन दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
प्रतिनिधित्व,
इसीलिए तो सारी बातें पता चल जाएंगी ना,
कितना प्रतिनिधित्व है किनका,
किनका कितना प्रतिनिधित्व है, कितना कौन जात का कितना गरीब है, कौन भूमिहीन है, सब पता चल जाएगा। फिर तो उसको देना पड़ेगा।
यही चालाकी ये लोग कर रहे हैं कि उसको छुपाने का काम कर रहे हैं, पब्लिक डोमेन में इसलिए नहीं लाने का काम। धन्यवाद।
शुक्रिया सर, हमारे लिए समय दिए इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो ये तेजस्वी यादव थे, सभी सवालों के जवाब दिए अपने आइडियोलॉजी को इन्होंने रखा और ख़ास करके Sawarna Aarakshan पे इन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि पहले जातीय जनगणना जो हुई है उसके रिपोर्ट सार्वजनिक किए जाए, उसके बाद इस पर चर्चा की जाएगी। शुक्रिया पूरा वीडियो देखने के लिए।